इस वीडियो में आप सिर्फ Intraday Trading को ही नहीं सीखने वाले हो, बल्कि Intraday Trading से डेली कैसे पैसा कमाया जाता है उसको भी सीखने वाले हो। उसके बाद Intraday Trading में स्टॉक्स को आखिर कैसे सिलेक्शन किया जाता है उसको भी सीखने वाले हो। तो अगर आप आज की इस वीडियो को पूरा देख लेते हो ना, तो Intraday Trading का कंप्लीट कोर्स ही आपका हो जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो चलिए करते हैं इस पावरफुल वीडियो की शुरुआत। तो समझते हैं Intraday Trading kya hota hai। तो देखिए, ये जो Intraday वर्ड है ना, ये वर्ड दो वर्ड से मिलके बना है। ध्यान से समझना, ये जो Intraday वर्ड है ये वर्ड दो वर्ड से मिलके बना है। पहला वर्ड है जो है इंट्रा, दूसरा वर्ड है जो है डे। ठीक है ना, समझ गए। Intraday वर्ड दो वर्ड से मिलके बना है, पहला है इंट्रा, दूसरा है डे। ओके, अब ये जो इंट्रा है, इस इंट्रा का मतलब होता है विद इन। ध्यान से समझना, ये जो इंट्रा है इस इंट्रा का मतलब होता है विद इन, और ये जो डे है इस डे का मतलब होता है वन डे, सिंपल सा भाषा में। ठीक है, इंट्रा का मतलब हुआ विद इन, डे का मतलब हुआ वन डे, यानी कि विद इन ए डे। समझ गए। तो Intraday का मतलब क्या हुआ कि एक ही दिन के अंदर अंदर, विद इन ए डे। इसको हिंदी में क्या बोला जाएगा कि एक ही दिन के अंदर अंदर। समझ गए, उसी को बोला जाता है Intraday. इंट्रा का मतलब विद इन, डे का मतलब one day, within a day Hindi में क्या हो गया, एक ही दिन के अंदर अंदर। क्लियर है बात? तो Intraday आपने समझ लिया। अब Trading का मतलब यह होता है कि शेयर बाजार में किसी भी शेयर को खरीदना और उस शेयर को बेचना, उसी को बोला जाता है Trading. ठीक है, तो अब आप अगर ये दोनों वर्ड को जोड़ दोगे तो आंसर क्या निकल रहा है, Intraday का मतलब विद इन ए डे, यानी कि एक ही दिन के अंदर अंदर। Trading का मतलब शेयर को खरीदना और बेचना। तो फाइनली Intraday Trading का मतलब ये हुआ कि शेयर बाजार में कोई भी कंपनी के शेयर को खरीदना और उस शेयर को उसी दिन बेच देना, उसी Trading को बोला जाता है Intraday Trading. क्लियर है बात? यानी कि हमारा इंडियन Share market का टाइमिंग क्या होता है, सुबह सवा नौ बजे हमारा इंडियन Share market खुलता है और शाम को साढ़े तीन बजते ही हमारा इंडियन Share market बंद हो जाता है। ठीक है, तो अगर आप Intraday Trading करते हो ना, तो आपको इस टाइमिंग के बीच में ही शेयर को खरीदना है और इस टाइमिंग के बीच में ही शेयर को उसी दिन बेचना है। उसी Trading को बोला जाता है Intraday Trading. मान लेते हैं आपने Intraday Trading में कोई कंपनी के शेयर को खरीद लिया और आपका खरीदते ही आपका नुकसान होना शुरू हो गया। फॉर एन एग्जांपल, आपने Intraday में कोई कंपनी के शेयर को खरीद लिया और आपका खरीदते ही आपका नुकसान होना शुरू हो गया। अब आप सोचते हो कि चलो आज नुकसान हो रहा है, मैं इसको कल बेच दूंगा, कल जब प्रॉफिट होने लगेगा, या फिर दस दिन बाद बेच दूंगा, जब मेरा प्रॉफिट होने लगेगा तब बेच दूंगा। तो Intraday Trading में आप ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर सकते, क्योंकि Intraday Trading एक ही दिन में खरीदा जाता है Intraday Trading में और उसको उसी दिन बेचा जाता है। अगर आप ऐसा नहीं करते हो, मान लेते हैं आपने कोई ए नाम के कंपनी के शेयर को खरीद लिया और उस कंपनी के शेयर को आप साढ़े तीन बजे से पहले नहीं बेचते हो, फॉर एन एग्जांपल आप भूल जाते हो, गलती हो जाती है, काम आ जाता है, भूल जाते हो, उस कंपनी के शेयर को नहीं बेचते हो ना, तो ऐसे में क्या होगा, जिस ब्रोकर के पास आपका डीमेट अकाउंट है ना, जो भी ब्रोकर के पास आपका डीमेट अकाउंट है, वो ब्रोकर आपके बिहाफ पे उस कंपनी के शेयर को सेल कर देगा, जिसके लिए आपका ब्रोकर आपसे 50 से 100 रुपया पेनल्टी भी ले सकती है, ठीक है ना। इसीलिए ध्यान रखना कि अगर आप Intraday में कोई कंपनी के शेयर को खरीदते हो तो आपको साढ़े तीन बजे से, साढ़े तीन तो नहीं, सवा तीन बजे से पहले ही आपको उस कंपनी के शेयर को बेच देना है। नहीं बेचोगे तो आपको पेनल्टी भी देनी पड़ सकती है, चाहे आपका फायदा हो चाहे आपका नुकसान हो, आपको शेयर को उसी दिन बेचना है। ओके, क्लियर है बात? Intraday Trading kya hota hai आपने समझ लिया। अब आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि जबकि इतना झमेला होता है Intraday Trading में, शेयर को एक ही दिन में खरीदो एक ही दिन में बेचो, तो लोग आखिर Intraday Trading करता ही क्यों है? लोगों का क्या फायदा होता है? भैया बहुत फायदा होता है। सबसे बड़ा Intraday Trading करने का फायदा ये है कि Intraday Trading में मार्जिन मिलता है, यानी कि अगर आप Intraday Trading करोगे ना तो आपको लेवरेज मिलता है। अब ये मार्जिन का मतलब क्या होता है समझते हैं। देखिए, मान लेते हैं एक एक्स वाई जेड नाम का कंपनी है, फॉर एन एग्जांपल एक एक्स वाई जेड नाम का कंपनी है जिस कंपनी का अभी एक शेयर का प्राइस है दस हजार रुपया। फॉर एन एग्जांपल एक एक्स वाई जेड नाम का कंपनी है जिस कंपनी का अभी एक शेयर का प्राइस है दस हजार रुपया, ठीक है। तो अगर आप इस कंपनी के शेयर को Intraday में बाई करते हो ना, तो हो सकता है ये शेयर का दाम दस हजार रुपया है ना, तो Intraday में अगर आप खरीदने जाओगे तो ये शेयर आपको दो हजार रुपया में ही मिल जाएगा। आप बोलोगे कि भैया दस हजार का शेयर दो हजार में कैसे मिल जाएगा? हाँ जी मिल जाएगा। इसी को तो बोला जाता है मार्जिन, और ये मार्जिन Intraday में मिलता है। Intraday Trading करोगे तो ये मार्जिन का फैसिलिटी मिलता है, यानी कि आपको शेयर डिस्काउंट में मिल जाता है। जैसे कि कई बार कुछ कुछ शेयर में आपको दो गुना सस्ता मिल गया शेयर, कोई कोई शेयर में आपको तीन गुना सस्ता मिल जाएगा, कोई कोई शेयर में आपको फाइव एक्स का मार्जिन मिल जाएगा, यानी कि पाँच गुना तक सस्ता मिल जाएगा। इसीलिए तो Intraday Trading इतना फेमस होता है। लोग क्यों इतना झमेला लेगा, शेयर को एक ही दिन में खरीदना होता है, एक ही दिन में बेचना होता है, तो लोग आखिर क्यों करेगा? इसके लिए करता है, मार्जिन के लिए, क्योंकि शेयर सस्ता मिल जाता है। जिसके वजह से क्या होता है कि आप कम पैसों में ज़्यादा क्वांटिटी शेयर को खरीद सकते हो, तो ऐसे में आपका फ़ायदा भी काफ़ी गुना हो सकता है, नुकसान भी काफ़ी गुना हो सकता है। मुझे पता है आपको उतना समझ में नहीं आ रहा होगा, चलिए इसको एक एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। तो पहले हम लोग नॉर्मल Trading का एग्जाम्पल को समझेंगे, उसके बाद Intraday Trading का एग्जाम्पल को समझेंगे। जब आप ये दोनों Trading का बीच का एग्जाम्पल को समझ लोगे ना, फिर आपका धीरे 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 कॉन्सेप्ट क्लियर होते जाएगा, ठीक है। तो पहले बात करते हैं नॉर्मल Trading की। वैसे अगर आपको वीडियो अब तक अच्छा लग रहा है ना, तो भैया वीडियो को लाइक कर देना, एक प्यारा सा कमेंट कर देना, ओके। तो ध्यान से समझना। मान लेते हैं शेयर बाजार में एक एक्स वाई जेड नाम का कंपनी है, ठीक है, और इस कंपनी का फिलहाल एक शेयर का प्राइस चल रहा है, एक शेयर का प्राइस चल रहा है मान लेते हैं फाइव हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। और आपने नॉर्मल Trading में इस कंपनी के शेयर को 100 क्वांटिटी शेयर खरीद लिया, ठीक है, 100 क्वांटिटी शेयर आपने खरीद लिया, कितना रुपया का भाव में, 500 रुपया का भाव में आपने 100 क्वांटिटी शेयर को खरीद लिया। तो इसमें आपका टोटल इन्वेस्टमेंट कितना हुआ, 500 रुपया के भाव में अगर 100 क्वांटिटी शेयर को खरीदोगे तो टोटल आपने पैसा लगाया पचास हजार रुपया, ठीक है ना। ये मैं नॉर्मल Trading की बात कर रहा हूँ। अब आपने 500 रुपया के भाव पे 100 क्वांटिटी शेयर को खरीद लिया, पचास हजार रुपया आपने लगा दिया। अब अगर इस शेयर का 500 रुपया भाव है, इस शेयर का अगर उसी दिन 500 रुपया से 510 रुपया शेयर का भाव चला जाता है, फॉर एन एग्जांपल, एग्जांपल दे रहा हूं कि 500 रुपया भाव था आपका, खरीदने के बाद शेयर का भाव 510 रुपया तक चला जाता है, तो इस केस में आपका फायदा कितना होगा? इस केस में आपका फायदा होगा 510, यानी कि 10 रुपया आपका इंक्रीज हुआ, शेयर का भाव बढ़ गया, तो 10 रुपया इंटू 100 क्वांटिटी आपने खरीदा था, 100 क्वांटिटी आपने खरीदा था, तो आपका टोटल प्रॉफिट होगा 10 इंटू वन हंड्रेड, यानी कि आपका वन थाउजेंड रुपीज़ फायदा होगा। वन थाउजेंड रुपीज़ का आपका प्रॉफिट होगा। क्यों? क्योंकि आपने खरीदा था 500 रुपया का भाव में 100 क्वांटिटी शेयर, और आपका खरीदने के बाद 510 रुपया चला गया, तो 10 रुपया इंटू 100 क्वांटिटी आपका टोटल फायदा होगा 1000 रुपया। ये मैंने नॉर्मल Trading की बात किया। अब इन केस आपका शेयर खरीदने के बाद अगर 500 से शेयर का प्राइस कम हो जाता है, मान लेते हैं 500 था, आपका खरीदने के बाद 490 हो गया, 480 हो गया, या फिर 450 हो गया, तो ऐसे में तो आपका नुकसान हो जाएगा। तो अगर आप नॉर्मल Trading करते हो ना, तो अगर आपका मान लेते हैं जिस दिन शेयर आपने खरीदा उस दिन 500 में खरीदा, उसके बाद 490 तक चला गया, या फिर 480 तक चला गया, या फिर 450 तक शेयर का प्राइस गिर गया, यानी कि आपका खरीदने के बाद शेयर गिर रहा है, तो नॉर्मल Trading में आप इस कंपनी के शेयर को होल्ड करके भी रख सकते हो। अगर आपका उस दिन नुकसान हो रहा है ना, तो आप उसको कल बेच सकते हो, परसों बेच सकते हो, या फिर जिस दिन आपका फायदा होगा उस दिन भी बेच सकते हो, ठीक है। ये नॉर्मल Trading का एक फायदा होता है। ओके, यहाँ तक आपने ये समझ लिया कि नॉर्मल Trading इस तरीके से काम करता है। लेकिन बात जब Intraday Trading की आ जाती है ना, तो Intraday Trading में मैंने आपको क्या समझाया था कि Intraday Trading में हमें मार्जिन मिलता है। मार्जिन यानी कि हमें शेयर कई बार 2 गुना सस्ता मिल जाएगा, 3 गुना सस्ता मिल जाएगा, 5 गुना तक भी सस्ता मिल जाता है Intraday Trading में, ठीक है। तो अब हम Intraday Trading को समझते हैं। मान लेते हैं कि एक एक्स वाई जेड नाम का ही कंपनी है और उस शेयर का एक शेयर का प्राइस है 500 रुपया। ध्यान से समझना, एक एक्स वाई जेड नाम का कंपनी है, एक शेयर का प्राइस चल रहा है 500 रुपया। तो अगर हम इस शेयर को Intraday में बाई करेंगे तो जबकि Intraday में 5 गुना हमें शेयर सस्ता मिल जाएगा। तो अगर शेयर का प्राइस है 500 रुपया और Intraday में बाई करेंगे और 5 गुना अगर हमें सस्ता मिलेगा तो इसको 5 से डिवाइड करेंगे तो पर शेयर हमें 100 रुपया में ही मिल जाएगा। 100 रुपया में ही 500 का शेयर मिल जाएगा, ठीक है। तो अगर 100 रुपया में 500 सौ रुपया में 500 का शेयर मिल जाएगा, तो हम इसको कितना क्वांटिटी शेयर खरीद सकते हैं, 500 क्वांटिटी शेयर को खरीद सकते हैं। जबकि इससे पहले नॉर्मल Trading में हमारे पास पचास हज़ार रुपया था तो हम 100 क्वांटिटी शेयर को खरीदे थे। 100 क्वांटिटी इसीलिए खरीदे थे क्योंकि हमारे पास था पचास हज़ार रुपया और पाँच सौ रुपया शेयर का भाव था, तो पाँच सौ इंटू सौ पचास हज़ार रुपया हमारा फुलफिल हो गया। लेकिन यहाँ पे जबकि शेयर का भाव 500 से 100 रुपया तक आ गया, मार्जिन मिल गया, शेयर का भाव कम गया, तो अब हम पहले वाले केस में 100 क्वांटिटी खरीदे थे, इस वाले केस में 500 क्वांटिटी खरीद सके सकेंगे, ठीक है। तो 500 क्वांटिटी अगर खरीदेंगे तो यहाँ भी हमारा इन्वेस्टमेंट कितना हो गया, पचास हज़ार ही हो गया। यहाँ भी हमारा इन्वेस्टमेंट पचास हज़ार, यहाँ भी हमारा इन्वेस्टमेंट पचास हज़ार। लेकिन अब यहाँ पे फर्क देखो, Intraday Trading का अब आप पावर देखो, हमने पचास हज़ार यहाँ भी इन्वेस्ट किया, लेकिन हमें क्वांटिटी मिला 500 क्वांटिटी। यहाँ पे हमें 100 क्वांटिटी मिला था, यहाँ पे 500 क्वांटिटी शेयर मिला। ओके, अब अगर आपने Intraday Trading में कोई इस कंपनी के शेयर को खरीद लिया, आपका खरीदने के बाद इस शेयर का अगर 10 रुपया भी भाव बढ़ जाता है, इस वाला केस में भी बढ़ा था ना, 500 से 510 रुपया हुआ था, इस वाला केस में भी अगर 500 से 510 रुपया हो जाता है ना, तो अब आपका Intraday में कितना प्रॉफिट होगा? अगर पर शेयर का 10 रुपया भाव बढ़ता है और आपके पास है 500 क्वांटिटी, तो 10 क्वांटिटी, दस रुपया इंटू पाँच सौ क्वांटिटी, आपका टोटल कितना प्रॉफिट होगा, पाँच हज़ार रुपया का प्रॉफिट हो जाएगा। कुछ समझ में आ रहा है कि नहीं? पिछले वाले केस में देखो पचास हज़ार ही लगाए थे, लेकिन आपने 100 क्वांटिटी खरीदा था, इसीलिए शेयर का प्राइस अगर 10 रुपया बढ़ा तो आपका टोटल प्रॉफिट हुआ था एक हज़ार रुपया। सेकेंड वाले केस में भी आपने पचास हज़ार लगाया, लेकिन जबकि यहाँ पे क्वांटिटी बढ़ गया। क्वांटिटी क्यों बढ़ा? क्योंकि हमें यहाँ पे मार्जिन मिल गया, इसीलिए क्वांटिटी बढ़ गया। अब इस केस में भी शेयर का प्राइस दस रुपया बढ़ गया, तो दस रुपया इंटू पाँच सौ क्वांटिटी हमें फायदा हुआ पाँच हज़ार का। नॉर्मल Trading में एक हज़ार का फायदा, Intraday Trading में पाँच हज़ार का फायदा। यही पावर होता है Intraday Trading का, ठीक है ना। अब इसका उल्टा भी समझ लेना, खाली यहाँ पे पॉजिटिव बात बोला। अगर इन केस Intraday Trading में कोई शेयर को खरीदते हो, अगर 500 से 490 हो जाता है, तो जैसे आपका 5000 फायदा हुआ ना, आपका पा-, 5000 का नुकसान भी हो सकता है। यानी कि कुल मिलाकर Intraday Trading में ना अगर आपका फायदा हुआ तो भी 5 गुना का होगा, नुकसान अगर होता है ना तो भी 5 गुना का ही होता है, ठीक है। इसी को बोला जाता है Intraday Trading. तो चलिए अब हम मोबाइल में लाइव सीख लेते हैं कि आखिर Intraday Trading कैसे किया जाता है। तो यहाँ पे मैंने एंजल वन एप्लीकेशन में अपना डीमैट अकाउंट को ओपन कर लिया है। वैसे अगर आप भी Trading करने के लिए अच्छा डीमैट अकाउंट खुलवाना चाहते हो ना, तो हमने एंजल वन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पर दे दिया है, वो हमारा एफिलिएट लिंक है, तो वहाँ से आप बिल्कुल फ्री में एंजल वन में अपना डीमैट अकाउंट को खुलवा सकते हो, ठीक है। तो जैसे ही आपका डीमैट अकाउंट खुल जाएगा उसके बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। ओके, अब आपको सबसे पहले उस कंपनी का नाम सर्च करना है जिस कंपनी में आपको Intraday Trading करना है, ठीक है। सर्च कैसे करना है, यहाँ पे सर्च वाला बटन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे उस कंपनी का नाम सर्च करना है। ओके, मैं यहाँ पे एग्जांपल देने के लिए टाटा मोटर को सर्च कर लेता हूँ। ये कोई रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है बाई सेल का। आपको जो कंपनी में Intraday Trading करना है उस कंपनी का नाम यहाँ पे सर्च कर दोगे। उसके बाद देखो कंपनी आ गया, मैंने टाटा मोटर को सर्च किया, कंपनी आ गया, उसमें आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे अब आप यहाँ पे देख पाओगे कि टाटा मोटर का फिलहाल एक शेयर का प्राइस कितना चल रहा है, हज़ार तेरह रुपया चल रहा है। इसको राउंड फिगर एक हज़ार ही पकड़ लेते हैं, ठीक है। तो अगर आपको इसमें Intraday Trading करना है तो आपको सिंपली बाई वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब मैं आपको बता दूं कि Intraday Trading में आप पहले सेल करके भी बाद में बाई करके पैसा कमा सकते हो, यानी कि जो शेयर आपके पास नहीं है उस शेयर को पहले सेल करके भी बाद में बाई कर सकते हो, जिसको शॉर्ट सेल भी बोला जाता है। इसके ऊपर कभी और बात करेंगे, ठीक है। फिलहाल बाई को ही समझते हैं। तो अगर आपको Intraday Trading करना है तो आपको बाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद अब यहाँ पे ध्यान से समझना, सबसे पहले आपको यहाँ पे क्वांटिटी डालनी है कि आपको कितना क्वांटिटी शेयर को खरीदना है। अभी हम लोग नॉर्मल Trading को समझेंगे, उसके बाद Intraday Trading को लाइव समझेंगे। तो ये अभी नॉर्मल Trading की बात हो रही है। तो मान लेते हैं हमें टाटा मोटर का 10 क्वांटिटी शेयर को खरीदना है, तो मैंने यहाँ पे 10 क्वांटिटी डाल दिया। अब टाटा मोटर का एक शेयर का भाव कितना चल रहा है, एक हज़ार रुपया चल रहा है, और 10 क्वांटिटी शेयर को खरीदेंगे तो हमें कितना पैसा देना पड़ेगा। देखो जी, 10 क्वांटिटी इंटू एक हज़ार, हमें टोटल दस हज़ार रुपया देना पड़ेगा। यहाँ पे आ गया ना। अगर टाटा मोटर का 100 क्वांटिटी शेयर को खरीदेंगे तो कितना देना पड़ेगा, एक लाख रुपया देना पड़ेगा। ये हम नॉर्मल Trading की बात कर रहे हैं। ओके, अब मैंने आपको क्या क्या बोला था कि Intraday Trading में हमें शेयर पाँच गुना भी सस्ता मिल जाता है। तो यहाँ पे तो सस्ता नहीं मिल रहा है। क्यों नहीं मिल रहा है? क्योंकि यहाँ पे हमने डिलीवरी वाले ऑप्शन पे क्लिक किया है ना, तो इसको नॉर्मल Trading बोला जाता है। अब इसी शेयर को अगर हम Intraday में क्लिक करते हैं, ये देखिए Intraday में मैंने क्लिक कर दिया। अब देखिए 100 शेयर खरीदने में कितना लग रहा है, बीस हजार रुपया लग रहा है, पाँच गुना सस्ता हो गया। डिलीवरी में क्लिक कर रहे हैं तो 100 शेयर खरीदेंगे तो एक लाख रुपया देना पड़ रहा है। इसी शेयर को Intraday में क्लिक किया, देखो जी बीस हजार में ही हम लोग एक लाख का शेयर को खरीद पाएंगे, है ना। तो इसी को बोला जाता है Intraday Trading. अब इस शेयर में हमें पाँच गुना मार्जिन मिल रहा है। हो सकता है जो शेयर आप खरीदोगे उसमें दो गुना मार्जिन मिले, यानी कि दो गुना सस्ता मिले। हो सकता है आप जो शेयर को खरीदोगे तीन गुना सस्ता मिल जाए, ठीक है। तो अलग अलग शेयर में अलग अलग मार्जिन मिलता है। अभी टाटा मोटर का शेयर में पाँच गुना हमें मार्जिन मिल रहा है। अगर हम दस क्वांटिटी शेयर को खरीदेंगे तो देखो जी दो हज़ार रुपया देना पड़ेगा Intraday में। लेकिन अगर नॉर्मल Trading करेंगे तो दस क्वांटिटी में जो भाव है शेयर का वही भाव देना पड़ेगा, दस हज़ार रुपया ही देना पड़ेगा, ठीक है। तो इसी तरीके से आप Intraday Trading कर सकते हो। बाई करोगे तो आपका जो शेयर है वो बाई हो जाएगा, उसके बाद उसी दिन आपको शेयर को बेचना है। लेकिन डायरेक्ट बिना सीखे शेयर को खरीदना बेचना नहीं है Intraday Trading में, ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा हाई रिस्क की Trading होता है।
तो यहाँ तक आपने लाइव देख लिया कि कैसे Intraday Trading में हमें पाँच गुना तक शेयर सस्ता मिल जाता है। अब समझते हैं कि Intraday Trading का कुछ फायदा कुछ नुकसान, ये समझना भी काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। और इसके बाद हम लोग ये समझेंगे कि Intraday Trading में आखिर स्टॉक्स को कैसे सिलेक्शन किया जाता है। इसलिए वीडियो को छोड़कर आपको जाना नहीं है। मैंने आपको बोला था ना इस वीडियो में Intraday Trading का कंप्लीट कोर्स आपका हो जाएगा, तो जो वादा किया था पूरा भी करूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं पॉजिटिव पॉइंट का, यानी कि Intraday Trading में क्या-क्या पॉजिटिव पॉइंट होता है। तो सबसे पहले यहाँ पे हमें मार्जिन का फैसिलिटी मिलता है, जो कि सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट होता है Intraday Trading का। मार्जिन यानी कि हमें शेयर दो गुना, तीन गुना, पाँच गुना सस्ता मिल जाता है। उसी शेयर को अगर हम नॉर्मल Trading में खरीदेंगे तो नॉर्मल Trading में जो शेयर का मार्केट में भाव चल रहा है उतना ही पैसा देकर हमें शेयर खरीदना पड़ता है। लेकिन उसी शेयर को अगर हम Intraday में खरीदेंगे तो वो शेयर हमें पाँच गुना सस्ता मिल जाता है, ठीक है, जिसको बोला जाता है मार्जिन का फैसिलिटी, जो सबसे पहला पॉजिटिव पॉइंट होता है। नेक्स्ट पॉजिटिव पॉइंट क्या है कि यहाँ पे हमें हाई प्रॉफिट होने का चांसेस होता है। हाई प्रॉफिट होने का क्यों चांसेस होता है? क्योंकि हमें मार्जिन मिल जाता है। मार्जिन मिलने के कारण शेयर का भाव कम हो जाता है। शेयर का भाव कम हो जाता है तो यहाँ पे हम ज़्यादा क्वांटिटी शेयर को खरीद पाएंगे। तो ज़्यादा क्वांटिटी शेयर को खरीदेंगे तो भैया प्रॉफिट भी तो ज़्यादा होगा ना। हमने एग्जांपल में समझा था ना कि एक तरफ नॉर्मल Trading से हमने पचास हज़ार देकर Trading किया, दूसरी तरफ Intraday Trading में पचास हज़ार से Trading किया। नॉर्मल Trading में हमें फ़ायदा हुआ एक हज़ार का, Intraday Trading में हमें फ़ायदा हुआ था पाँच हज़ार का। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमें मार्जिन मिल जाता है। तो दूसरा फ़ायदा क्या है कि Intraday Trading में हमें ज़्यादा प्रॉफिट हो सकता है। तीसरा फ़ायदा क्या है कि Intraday Trading में शॉर्ट सेलिंग भी किया जाता है, यानी कि जो शेयर आपके पास नहीं है उस शेयर को भी आप पहले बेच सकते हो और बाद में सस्ते में उसको खरीद कर पैसा कमा सकते हो। मान लेते हैं आपको लग रहा है कि कल ये कंपनी के शेयर का प्राइस गिरेगा, फॉर एन एग्जांपल आपको लग रहा है कि टाटा मोटर तो कल शेयर का प्राइस गिरेगा, तो टाटा मोटर को आप कल Intraday में पहले सेल करके बाद में गिरेगा जब तो उसको सस्ते में बाई करके भी प्रॉफिट कमा सकते हो, जिसको बोला जाता है शॉर्ट सेलिंग, ठीक है। तो शॉर्ट सेलिंग के ऊपर अगर आपको वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट करके शॉर्ट सेलिंग लिख देना, मैं शॉर्ट सेलिंग के ऊपर अलग से वीडियो बना दूंगा। अगर इस वीडियो में समझाने जाऊँ तो बहुत ज़्यादा लेट हो जाएगा, आप बोर भी हो सकते हो, ठीक है। तो शॉर्ट सेलिंग करके भी Intraday Trading में पैसा कमा सकते हो। नेक्स्ट क्या है कि नो ओवरनाइट रिस्क, यानी कि आपका पैसा रातों रात खोने का डर नहीं होता है। नॉर्मल Trading करोगे ना तो मान लेते हैं आपने नॉर्मल Trading में शेयर को खरीद के रखा है और रातों रात उस शेयर के बारे में कोई ख़राब खबर आ गया, तो कल जब मार्केट खुलेगा तो आपका शेयर काफ़ी ज़्यादा गिर गिर सकता है, तो ऐसे में आपका काफ़ी नुकसान हो सकता है। लेकिन Intraday Trading में तो आप एक दिन में खरीदते हो, एक दिन में बेचते हो, तो रातों रात अगर कोई ख़राब भी न्यूज़ आ जाता है आपको उससे क्या, आपने तो सुबह खरीदा शाम को बेच दिया, बस आपका काम खत्म। तो रात को होल्ड करने का कोई झमेला नहीं है। रात को अगर कोई कंपनी के बारे में ख़राब भी खबर आता है तो Intraday Trading में आपको उससे मतलब नहीं है, ठीक है, ये भी एक फ़ायदा होता है। एंड पांचवा फ़ायदा क्या है कि नो फंडामेंटल, यानी कि Intraday Trading में आपको कंपनी क्या करती है, कंपनी का बिजनेस कैसा है, कंपनी का मैनेजमेंट कैसा है, कंपनी का सेल कैसा है, ये सब झंझट आपको चेक करना नहीं पड़ता है, ठीक है। Intraday Trading में तो आप एक दिन के लिए खरीदते हो ना, तो एक दिन के लिए खरीदोगे तो बिजनेस थोड़ी ना चेक किया जाता है, यहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस किया जाता है। और टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर हमने अपने चैनल पर काफ़ी सारा वीडियो बना के रखा है, उन वीडियो को देखकर भी सीख सकते हो, ठीक है। तो पांचवा फायदा क्या है कि यहाँ पे हमें कंपनी का बिजनेस देखने का झमेला नहीं होता है, जो कि बहुत अच्छी बात होता है, ओके। अब ये तो गया पॉजिटिव बात, अब कुछ नेगेटिव चीज़ भी होती है Intraday Trading में, वो भी जानना जरूरी है। सबसे पहला नेगेटिव ये है कि भैया Intraday Trading बहुत ज़्यादा हाई रिस्की Trading है, बहुत ज़्यादा हाई रिस्की Trading है, इसीलिए क्योंकि यहाँ पे आप एक दिन में खरीदते हो, एक ही दिन में बेचते हो। अब मान लेते हैं आपने Intraday Trading में कोई कंपनी के शेयर को खरीदा और उस दिन आपका काफ़ी ज़्यादा नुकसान होने लगा, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, आपका काफ़ी ज़्यादा नुकसान होने लगा, तो उस शेयर को आपको नुकसान में ही बेचना पड़ेगा। ऐसा नहीं कर सकता कि मैं इसको कल बेचूंगा परसों बेचूंगा, नहीं, जितना आपका नुकसान हो रहा है नुकसान लेकर ही आपको बेचना पड़ेगा। इसीलिए Intraday Trading बहुत हाई रिस्की Trading होता है, पॉइंट नंबर वन। दूसरा क्या कि हाई लॉस भी हो सकता है। यहाँ पे हमने बात किया हाई प्रॉफिट का, क्योंकि ज़्यादा क्वांटिटी शेयर को खरीदोगे तो प्रॉफिट होगा तो ज़्यादा ही प्रॉफिट होगा, लॉस भी होगा तो भैया ज़्यादा ही लॉस होगा, ये बात भी ध्यान रखना, ठीक है। Intraday Trading में लॉस भी काफ़ी ज़्यादा होता है। तीसरा, not a part time job. हाँ जी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप सोचते हो मैं जॉब करता हूँ, मैं बिजनेस करता हूँ, पार्ट टाइम में मैं Intraday Trading करके पैसा कमा लूँगा, भैया ऐसा सोचना भी मत। Intraday Trading पार्ट टाइम का जॉब नहीं है। मैंने क्या बोला था, सुबह सवा नौ बजे से शाम को साढ़े तीन बजे तक आपको मोबाइल की स्क्रीन पर रहना होगा, लैपटॉप की स्क्रीन पर रहना होगा। Intraday Trading पार्ट टाइम का जॉब नहीं है और जितने भी लोग पार्ट टाइम में Intraday Trading करता है वो सब लॉस में है। आप देखो ना, Trading में क्यों इतने सारे लोग लॉस में है, इसी कारण लोगों को लगता है मैं जॉब के साथ Intraday Trading कर लूंगा। भैया इतना इजी होता तो हर कोई अमीर बन जाता, है ना। तो ये गलती आपको भूल कर भी नहीं करना है। Intraday Trading पार्ट टाइम का Trading नहीं है। पार्ट टाइम का Trading एक ही है जिसको मैं मानता हूँ स्विंग Trading. स्विंग Trading को आप सीख कर पार्ट टाइम में भी पैसा कमा सकते हो और स्विंग Trading का पूरा कोर्स फ्री में हमने अपने चैनल पर अपलोड किया है। हमारे चैनल पे जाओ, प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाओ, स्विंग Trading का प्लेलिस्ट में जाओ, वहाँ पे स्विंग Trading का हर एक वीडियो को देखो। पार्ट टाइम में सीखना चाहते हो ना, पैसा कमाना चाहते हो तो स्विंग Trading को सीखो, वहाँ से पैसा कमा पाओगे। लेकिन बात अगर Intraday Trading की है, भैया बहुत रिस्की Trading होता है, ये पार्ट टाइम का जॉब नहीं है, ओके। तीसरा नुकसान ये है। चौथा, सेल्फ कंट्रोल, यानी कि अगर आप अपने इमोशन पर कंट्रोल नहीं कर पाते, अगर आप थोड़ा लॉस पे ही घबरा जाते हो, अगर आपके Trading छोड़ो, अगर आपके जीवन में कई बार दुख आता है तो उस थोड़ा सा दुख में ही आप घबरा जाते हो, डर जाते हो, रोने लगते हो, इस टाइप का मेंटालिटी है, फिर आपको Intraday Trading नहीं करना चाहिए। क्योंकि Trading एक ऐसा बिजनेस है ना जहां पर आपको हर दिन चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा। अगर आपको इन चैलेंजेस का सामना करना नहीं आता है, अगर आपके जीवन में थोड़ा बहुत दुख आता है, आप घबरा जाते हो, फिर तो आप Trading में मत ही आओ, ठीक है। तो सेल्फ कंट्रोल, इमोशन पर कंट्रोल अगर आपके पास नहीं है तो फिर Intraday Trading आपके लिए नहीं बना है, ओके। एंड फाइनली है डेली स्टॉक सिलेक्शन, यानी कि Intraday Trading एक दिन में ही खरीदा जाता है, एक दिन में ही बेचा जाता है, तो डेली आपको स्टॉक्स को सिलेक्शन करना पड़ेगा। मान लेते हैं आज आपने Intraday Trading में प्रॉफिट कर लिया, अब फिर से कल जब सुबह हो गई ना, कल फिर से आपको स्टॉक को सिलेक्शन करना पड़ेगा। सही स्टॉक को सिलेक्शन करोगे तो ही आप Intraday Trading में पैसा कमा पाओगे। उल्टे सीधे कंपनी के शेयर में Intraday Trading करोगे फिर तो आपका लॉस ही हो जाएगा। ओके, तो Intraday Trading में डेली आपको स्टॉक को भी सिलेक्शन कर, करना होता है। अब मैंने आपको बताया था कि कैसे Intraday Trading में स्टॉक को सिलेक्शन किया जाता है, वो भी सिखाऊंगा। अगर आपको वो सीखना है तो आप इस वाली वीडियो को क्लिक कर सकते हो। इस वीडियो को कंप्लीट देख लोगे तो आप भी सीख जाओगे कि Intraday Trading में आखिर कैसे स्टॉक्स को सिलेक्शन किया जाता है, ठीक है। और अगर आपके पास डीमेट अकाउंट नहीं है, डीमेट अकाउंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, वहां से फ्री में डीमेट अकाउंट खुलवा सकते हो। ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे एक प्यारा सा कॉमेंट करके बता देना। Thank you so much.